आज की ये कहानी देश के बंटवारे के दौर की एक ऐसी दर्दनाक प्रेम कहानी है जो इस बात की गवाह है कि सरहद दो देशों को तो बना सकती है, पर दो लोगों के बीच के प्यार को नहीं। 1947 के पार्टीशन के बाद भारत और pakistan दोनों ही तरफ के सरहद के इलाके मजहब की आग में जल रहे थे और इस लड़ाई में सबसे बड़ी मुश्किलें औरतों को थी और उन्हीं में से एक थी Jainab, जो pakistan की तरफ जा रहे काफिले से अपनी इज्जत और जान बचाकर भारत के अमृतसर में आ जाती है और वहीं उसकी मुलाकात होती है बुट्टा सिंह से। पहले तो Jainab उसे भी उन्हीं दरिंदों की तरफ समझ रही थी जिनसे वो अपनी जान बचाकर भाग रही थी, लेकिन फिर बुट्टा सिंह ने Jainab को ये विश्वास दिलाया कि वो बाकियों जैसा नहीं है। बुट्टा सिंह 55 साल का एक रिटायर्ड फौजी था, वहीं Jainab 21 साल की लड़की थी। हवासी दरिंदों की नजरों से बचाकर बुट्टा Jainab को अपने घर ले आया, जहां उसके अलावा उसकी एक बूढ़ी माँ थी। अब Jainab बुट्टा सिंह के साथ ही रहने लगी थी और साथ रहते रहते दोनों में नज़दीकियां बढ़ने लगी थी और फिर दोनों ने सभी रिलीजन्स को तोड़कर शादी करने का फैसला किया और दोनों को दो बेटियां भी हुई। लेकिन अभी भी लड़ाई खत्म नहीं हुई। पार्टीशन के बाद एक बिल पास किया गया जिसमें ये रूल था कि पार्टीशन के दौरान हर अगवा की गई लड़की को वापस उसके मुल्क में लौटाया जाएगा। और किसी ने सर्च स्क्वाड में खबर कर दी कि बुट्टा सिंह ने Jainab को ज़बरदस्ती अपने घर में रखा हुआ है और इसका नतीजा ये हुआ कि Jainab को सर्च स्क्वाड ने सरहद पार उसके गांव में भेज दिया। उनकी एक बेटी बुट्टा के साथ हिंदुस्तान में थी तो दूसरी Jainab के साथ pakistan में। बुट्टा सिंह महीनों तक दिल्ली के हाई कमीशन में वीज़ा की गुहार लगाता रहा, लेकिन अथॉरिटीज़ ने उसका वीज़ा पास नहीं किया और इस बंटवारे में पिस रही थी Jainab और बुट्टा सिंह की दोनों बेटियां। उनकी बड़ी बेटी तारा, जो कि बुट्टा सिंह के साथ थी, उसे ब्रेन ट्यूमर की बीमारी थी और अपनी माँ को अपने पास ना पाकर उसकी हालत बिगड़ने लगी थी। बुट्टा हर मुमकिन कोशिश कर रहा था कि वो अपनी पत्नी और बच्ची को वापस ले आए, लेकिन उसकी हर कोशिश नाकामयाब होती रही। 3 महीने बीत गए और अब तारा की पेशेंस लेवल ने जवाब दे दिया। माँ की याद में उसकी बीमारी बिगड़ती गई और उसकी मौत हो गई। बुट्टा सिंह के लिए ये एक तूफान से कम नहीं था। उसकी पत्नी और बेटी जो कि दूसरे मुल्क में है और उसकी एक बेटी जो कि अब इस दुनिया में नहीं रही। बुट्टा सिंह ने सोच लिया था कि अब वो किसी भी हालत में अपने परिवार को वापस लाएगा ही लाएगा और वो वीज़ा के चक्करों में बिल्कुल नहीं पड़ेगा। भारत की सरहद पार कर लेता है और इसी के साथ वो इलीगली pakistan में घुस जाता है और सबसे बचते बचाते वो Jainab के घर पहुंच जाता है। तो वो देखता है कि वहाँ शादी की तैयारियां चल रही थी। वो छुपते हुए Jainab के कमरे का पता लगाता है और देखता है कि Jainab एक कमरे में चुपचाप खिड़की की ओर देख रही है। बुट्टा उसके पास जाता है और Jainab उसे देखकर फूट फूट कर रोने लगती है। वो उसे बताती है कि उसके पिता ज़बरदस्ती उसकी 12 साल की बेटी की शादी करा रही है बुट्टा सिंह ये सब सुनकर आग बबूला हो जाता है। वो डायरेक्ट जाकर जैनब के पिता से मिलता है और उनसे कहता है कि वो अपनी बेटी और पत्नी को ले जा रहा है, जिसके बाद जैनब के पिता के आदमियों और बुट्टा सिंह में जमकर फाइट होती है। लेकिन बुट्टा सिंह सबको मारते हुए वहां से जैनब और अपनी बेटी को ले जाता है। रास्ते में भी कुछ लोग उन्हें रोकने की खूब कोशिश करते हैं, लेकिन हर मुश्किलों का सामना करते हुए बुट्टा सिंह अपने प्यार जैनब और अपनी बेटी को लेकर pakistan से भारत आ जाता है। तो ये थी बुट्टा सिंह और जैनब की लव स्टोरी। तो फ्रेंड्स, कुछ ऐसा ही हमें देखने को मिल सकता है फिल्म gadar 2 में। तो आपका क्या कहना है इस वीडियो के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं।